हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं आलू और pyaj ki kachori, जो हम अलग तरीके से बनाएँगे और बनाने का तरीका बिल्कुल आसान होगा। इस कचौड़ी को कोई भी बना सकता है। कचौड़ी बनाने के लिए हमने कच्चा आलू लिया है, जिसे काट लिया है छील करके, और अदरक लहसुन लिया है, हरी मिर्ची, इनका हम और प्याज लेंगे। प्याज का भी एक साथ आलू और प्याज का पेस्ट बना लेंगे। हमने आलू को उबाला नहीं है, आप चाहें उबाल कर भी ले सकते हैं, पर कच्चे आलू की बहुत क्रिस्पी कचौड़ी बनती है। अब हम एक बॉल लेंगे और उसमें गेहूँ का आटा डाल लेंगे। जिस आटा से हम रोटी बनाते हैं उसी से बनाएँगे। और हमने एक चम्मच नमक डाला है, हल्दी, जीरा, धनिया पत्ती। अब हम तेल डाल लेंगे। तेल डालने से ये बहुत क्रिस्पी बनेगा और बहुत खस्ता बनेगा हमारा नाश्ता। इस नाश्ता को कोई भी बना सकता है, क्योंकि भरने वाली कचौड़ी तो सभी कोई बनाता है, इसलिए आज हम कुछ अलग तरीके से बना रहे हैं। इसे हम अच्छे से गूंथ लेंगे। अगर पानी डालने की ज़रूरत हो तो डालें, नहीं नहीं डालें। इतने में ही हमारा आटा गुथ जाएगा। हमने एक आलू लिया था बड़े साइज़ का और एक बड़े साइज़ की प्याज ली थी और दो कप आटा। इसे हम 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट बाद इसे अच्छे से मसल लेंगे और इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ काट करके रख लेंगे। जितनी बड़ी हमें पूड़ी बनाना होगा उतनी ही उसी हिसाब से हम लोई काटेंगे और पूड़ियाँ बेल करके रख लेंगे। इस कचौड़ी को कोई भी बना सकता है, जब भी इच्छा हो या सुबह के समय। आज हम सुबह सुबह अपने बच्चों के नाश्ता के लिए बना रहे हैं, स्कूल टिफ़िन के लिए, क्योंकि भरने वाली कचौड़ी में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए आज हम ऐसे ही बना रहे हैं। ये कचौड़ी बहुत जल्दी बन जाती है। अब हम बेल करके रख लेंगे पूरी कचौड़ी। बिल्कुल हमें पूड़ियों की तरह बेलना है, ये फटती भी नहीं है। जब हमारी पूरी पूड़ियाँ बेल जाएंगी उसके बाद हम तेल गरम कर लेंगे। जब अच्छे से हमारा तेल गरम हो जाएगा उसके बाद हम अपनी पूड़ियाँ तल लेंगे। गैस को हमें बिल्कुल हाई फ्लेम रखना है, जिससे हमारी पूड़ियाँ बहुत क्रिस्पी बने। देखो कितनी अच्छी क्रिस्पी गोल्डन हमारी पूड़ियाँ बनकर तैयार हो गई हैं।
एक बार तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे तरीके से। अब हम पूड़ियों के साथ खाने के लिए बना रहे हैं हरी मिर्ची का अचार, फ्राई अचार, हरी मिर्ची भरवा फ्राई अचार। हरी मिर्ची को हमने अच्छे से धो लिया था और एक दिन के लिए इसका पानी सूखने के लिए रख दिया था। जब इसका अच्छे से पानी सूख जाएगा उसके बाद हमने इससे काटा है। ऊपर का डंठल इसका अलग कर देंगे। उसके बाद एक इसमें लंबा चीरा लगाएंगे और इसका हम बीज भी नहीं निकालेंगे, क्योंकि बीज में ही जो तीखा होता है बीज से ही होता है। अगर हम बीज निकाल देंगे तो हमारी मिर्ची का टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। पूरी मिर्ची ऐसे ही हम काट करके रख लेंगे। मिर्ची काटने के बाद हाथ अच्छे से साफ कर लें, क्योंकि बहुत तीखी है मिर्ची। उसके बाद हम इसका मसाला तैयार करेंगे। मसाला बनाने के लिए हमने लिया है एक पैन। अब उसमें डालेंगे हम मेथी, सौंफ, अजवाइन और जीरा। ये हमने खड़ी धना ली है, सरसों, सभी मसाला को अच्छे से भून लेंगे जब तक हमारी सरसों चटकने ना लगे और मसाला से एक अच्छी खुशबू ना आने लगे। जब भी अचार बनाए तो पूरा घर महकने लगता है मसाला की खुशबू से। जब मसाला भुन जाएगा उसके बाद एक प्लेट में निकाल करके रख देंगे ठंडा होने के लिए। मसाला ठंडा हो जाएगा उसके बाद इसका हम पाउडर बना लेंगे। उसी में हम मिला देंगे हल्दी, कश्मीरी मिर्च और नमक। हमने चार चम्मच नमक लिया है। कश्मीरी मिर्च अगर आपको नहीं डालना है तो मत डालिए, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे। इतना डालेंगे जब तक हमारा पूरा मसाला अच्छे से गीला ना हो जाए। जब हमारा मसाला गीला हो जाएगा उसके बाद हम एक एक मिर्ची लेंगे और अच्छे से भर देंगे दबा करके। ऐसे ही हम पूरी मिर्चियाँ भर करके रखते जाएंगे।
मेरे घर में तो ये अचार हमेशा बनता है क्योंकि बहुत अच्छा लगता है और पूड़ी के साथ या पराठा के साथ बहुत अच्छा ये अचार लगता है। अगर ऑफिस के लिए आप लोग टिफ़िन लगाते हैं तो ये अचार बना करके रख लीजिए एक हफ्ता के लिए, थोड़ा थोड़ा, एकदम से इकट्ठा ना बनाएं और फ्रिज में रख दें एक डिब्बा में बंद करके। अगर आप ये अचार बना लोगे तो सब्जी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत अच्छा लगता है ये अचार। जब हमारी पूरी मिर्ची भर जाएंगी हम दोबारा एक पैन रखेंगे और उसमें सरसों का दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद मिर्ची डाल देंगे और इन्हें फ्राई कर लेंगे। दो मिनट तक एक साइड करेंगे। जब एक साइड थोड़ी अच्छे से हमारी मिर्ची पक जाएगी उसके बाद हम उसे पलट देंगे और दो मिनट तक और अच्छे से सेंक लेंगे। इन्हें तलने में हमें पाँच मिनट का टाइम लगा है। जब हमारी मिर्ची तल जाएंगी उसके बाद हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस अचार को आप गर्मा गर्म एंजॉय कीजिए, चाहे ठंडा चाहे गर्म।